आज की स्ट्रेसफुल लाइफ में a female has to manage lot many things. उन्हें अपना घर देखना है, उन्हें अपने हस्बैंड के काम देखने हैं, उन्हें अपने बच्चों को भी देखना है, and as well as if she is working तो उनको अपनी प्रोफेशनल लाइफ भी देखनी है। और अगर कुछ वो अवॉइड कर जाती हैं देखना तो वो है खुद की सेहत को। ऐसे में कई सारी प्रॉब्लम्स उनके साथ आती जाती रहती हैं और उनको ये लगता है कि अभी ये प्रॉब्लम आई है, दो दिन तीन दिन कोई मेडिसिन ले लेंगे काम चल जाएगा। बट कई बार वो ये भूल जाती हैं कि एक छोटी सी प्रॉब्लम आगे जाकर एक बड़ी प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो सकती है। मैं बात कर रही हूँ likoria प्रॉब्लम की। अक्सर ऐसा होता है कि जब फीमेल्स को नॉर्मल discharge आना शुरू होता है तो उन्हें शायद ये लगता है कि ये प्रॉब्लम एक दिन दो दिन के बाद अपने आप ठीक हो जाएगी, पर वो ये समझ नहीं पाती हैं कि सिर्फ इस एक प्रॉब्लम के कारण वो इनफर्टिलिटी का शिकार हो सकती हैं, उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम खराब हो सकता है। और अगर ऐसी बात है तो definitely they has to be aware. उन्हें समझना चाहिए कि क्या प्रिकॉशंस उनको लेने हैं, क्या Symptoms है, कैसे पहचाने और कैसे दूर करें इस प्रॉब्लम को। Doctor Jyoti, welcome to the show.
Thank you.
Leukorrhoea की बात अगर हम करते हैं, एक नॉर्मल discharge का आता है, एक पेल येलो सा discharge होता है, वाइट सा discharge होता है, एंड फीमेल्स अक्सर इसको लाइक अगर उनको पीरियड्स के टाइम पर ये होता है तो भी उसको अवॉइड कर जाती है कि maybe it's a sign of कि period स्टार्ट होने वाले हैं। बट कई बार ये कंटिन्यूअस प्रोसेस में रहता है, कंटिन्यूअसली इसका फ्लो होता रहता है। क्या है ये एग्जैक्टली प्रॉब्लम?
आयुर्वेद में प्रदर नाम की एक व्याधि मेंशन्ड है।
जी।
इसके दो प्रकार बताए गए हैं, एक श्वेत प्रदर, एक रक्त प्रदर।
जी।
रक्त प्रदर is basically this includes the whole of reproductive system की प्रॉब्लम्स।
ओके।
श्वेत प्रदर is leukorrhoea that today we know as, and रक्त प्रदर is the menstrual irregularities जो हम कभी और डिस्कस करेंगे।
ji. बिल्कुल।
Leukorrhoea is any discharge, किसी भी तरह का discharge जो अननेचुरल हो, वेजाइनल पाथ से हो, that comes under leukorrhoea.
जी। जी। Okay.
It can be because of infection, it can be because of allergy, it can be because of diabetes, and it can also be because of child birth.
Fine. Okay. Fine. Ji.
हमको सारी चीज़ें देखनी है। डायबिटीज़ का सबसे पहले तो जो औरतों को कॉन्टिन्यूसली, मान लीजिए आपको leukorrhoea है, आप treatment करा रहे हैं, आपको रिलीफ नहीं आ रहा है, sometime there is foul smelling discharge, you should rush and get your sugar levels done, क्योंकि शुगर का भी कई बार फर्स्ट symptom Leukorrhoea होता है।
जी। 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 okay. जी। Likoria होता है।
हम्म।
और इसके बारे में क्या है, मेन चीज़ें क्या है, वो मेन पॉइंट जिनमें फोकस करना है, जानना ज़रूरी है, वो जानेंगे आपसे। उससे पहले हम बात करेंगे, अनामिका जी हमारे साथ जुड़ी हैं भुवनेश्वर से। Anamika ji, very good afternoon, बताएं। हेलो।
हेलो.
जी।
Good afternoon ma'am.
जी, गुड आफ्टरनून, बताएं अनामिका।
हाँ, मेरी मेरे दो क्वेश्चंस हैं कि मैं मेरा likoria हमेशा आते रहता है।
जी।
हम मतलब थोड़ा थोड़ा आता है लेकिन कभी कभी वो ज़्यादा आने लगता है।
जी। जी। जी।
और और पेट में भी बहुत दर्द होता है और पेट काफ़ी गर्म रहता है।
जी।
मैं बहुत परेशान हूँ, कोई गर्म चीज़ मैं खा नहीं पाती हूँ, गरम मसाला वगैरह खा नहीं पाती हूँ, डरती हूँ ये सबसे।
जी। ओके। जी। अनामिका जी, आप अपनी एज बताएंगी प्लीज?
और मेरा ट्वेंटी टू है।
22।
She is married?
Okay. You are married?
जी, मैं married हूँ।
Ji, मैरिड है।
ठीक है। The issue is कि आपको सबसे पहले तो ये डिसाइड करना है कि leukorrhea हो क्यों रहा है।
जी।
First of all if it is because कि उनका जो साइकिल है वो डिस्टर्ब हो रहा है, कहीं मेंस्ट्रुअल जो लाइफ पार्टनर है, जो सेक्सुअल पार्टनर है आपके, उनको कोई इन्फेक्शन तो नहीं है।
ओके। जी।
सेकेंडली वो कह रही है मुझे पेट में दर्द रहता है, पेट गर्म रहता है, अत्यधिक तेज मिर्च मसालों के खाने से, बहुत गर्मी रहने से और कॉन्टिन्यूसली वेट रहने से, इन्फेक्शन होने से leukorrhea हो जाता है।
जी। ओके। जी।
सबसे पहले तो इन्हें त्रिफला का क्वाथ बनाना चाहिए और उससे एरिया को वॉश करना चाहिए।
जी। Fine.
She should investigate herself for swelling.
Obvious.
Vagina में कोई स्वेलिंग तो नहीं है, कोई रेडनेस तो नहीं है।
ऑब्वियसली जी।
It is not because of some other problem.
Ji.
And thirdly ये कौन सा कॉन्ट्रासेप्टिव यूज कर रहे हैं।
जी।
कई बार some people have allergies to sexual और contraceptives that we use, allergies to condoms और allergy to tablets that we use can be a reason.
बिल्कुल। जी। Okay, these can be the reasons. उनको डेफिनेटली खुद इन्वेस्टिगेट करना है कि उनको किस चीज़ से एलर्जी हो रही है, what she is going through.
हाँ, सबसे पहले
उसके बाद डॉक्टर से कंसल्ट करके definitely she has to go for a treatment. बात करते हैं, निधि हमारे साथ जुड़ी हुई है। निधि, गुड आफ्टरनून, बताएं।
Ma'am.
Hello.
Hello ma'am, good afternoon.
जी निधि।
अच्छा, मैं निधि बोल रही हूँ।
जी।
अच्छा, मेरी एज है 51 ईयर 11 मंथ्स।
जी।
तो मेरा ना वेट प्रॉब्लम है, मेरी हाइट का हिसाब से 72 केजी है 5 फीट में।
जी।
और मैं एक दवाई लेती हूँ मेदोहर गुग्गुल आयुर्वेदिक का।
जी।
अ, तो और बैलेंस डाइट लेती हूँ और नॉन वेज लेती हूँ।
ओके।
और इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडमिल चलाती हूँ दो टाइम। और पहले हमारा ट्राइग्लिसराइड्स और कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम था, अभी थोड़ा 144 में ट्राइग्लिसराइड्स आ गया है।
फाइन। तो you want to know about your weight lose?
Weight loss and this तबीयत में थोड़ा सा पेन होता है हाथ पैर में।
ओके जी।
रात को।
वेट लॉस के बारे में और जो तबीयत थोड़ी ढीली सी बनी रहती है, ऑल टाइम पेन रहता है बॉडी में। जी।
पेशेंट कितना इंटेलिजेंट होता है, वो खुद को इन्वेस्टिगेट कर लेता है, खुद अपनी प्रॉब्लम बताता है, खुद उसका इलाज बताता है।
जी बिल्कुल।
खुद ही कह रही हैं मैं नॉन वेज खा लेती हूँ।
बिल्कुल।
She knows what she is doing.
Definitely.
She is taking Medohar Guggul but she doesn't want to exercise.
जी।
ठीक है, आप इस बात को continuously I am going to say it again and again.
Ji.
The idea is आपका वेट खाली ट्रेडमिल पे जाने से नहीं रुकेगा, आपका वेट खाली खाना छोड़ने से नहीं रुकेगा।
जी।
You have to put forward both the things. आपको पता है आपका ट्राइग्लिसराइड लेवल हाई है, you know you have been suffering from cholesterol, कम से कम नॉन वेज छोड़ दीजिए, that's the basic minimum you can do.
ji. Ji.
साथ में अपने एक्सरसाइज रूटीन को इस तरह से बनाइए कि आपकी एक्सरसाइज वेट लॉस के लिए इंडिकेटेड हो। See there are two forms of exercise, one is to keep what you have and one is to lose.
Definitely. ji. बिल्कुल।
So we have to decide कि इनको कौन सा सेट ऑफ एक्सरसाइजेस करना है।
ji. एक balance have to maintain.
Yes, एंड मेदो और guggul alone is not going to solve the problem.
जी।
Ayurveda में आहार के साथ और जरूरी है।
विहार ज़रूरी है, बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। तो she हैज़ टू बिल्कुल बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, अब तो अब तो आपको भी याद हो गया कि आहार के साथ विहार बहुत जरूरी है।
आहार और विहार दोनों का ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो तबीयत थोड़ी सी ख़राब नासाज चल रही है वो डेफिनेटली ठीक हो जाएगी। और अब हम बात करते हैं, रीमा जी हमारे साथ हैं दिल्ली से। Reema ji, very good afternoon, बताएं। हेलो प्रिया जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। जी प्रिया, गुड आफ्टरनून, बताएं।
हेलो।
जी
हाँ डॉक्टर साहब नमस्ते, मैं प्रिया बोल रही हूँ। मेरी एज ट्वेंटी एट ईयर्स है और हेलो।
जी जी, आपको सुन रहे हैं, बताएं।
हाँ थोड़ी मेरी प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा है। मेरे को एक तो अभी तक कभी कंसीव नहीं हुआ है।
जी।
मेरी शादी को चार पाँच साल हो गए हैं लेकिन कंसीव नहीं हुआ है और मेरे को वाइट discharge की प्रॉब्लम है और मेरी डेट ना सिर्फ दो ही दिन के लिए आती है।
ओके फाइन,
तो मैं पूछना चाहती हूँ कि कोई अच्छी सी दवाई और क्या मैं कंसीव कर सकती हूँ आगे फ्यूचर में?
बिल्कुल जी।
सबसे पहले क्या आपके हस्बैंड ने खुद को इन्वेस्टिगेट कराया है?
इनकी रिपोर्ट्स सही हैं।
हेलो जी
उनकी रिपोर्ट सही है, आपकी रिपोर्ट्स भी सही हैं।
हाँ जी, मेरी रिपोर्ट्स भी सारी सही हैं, लैप्रोस्कोपी भी करवा चुकी हूँ मैं, सारा treatment ले चुकी हूँ, लेकिन अभी तक मेरे को एक बार भी कभी भी कंसीव नहीं हो पाया है एक बार।
जी। Sometimes infertilities can be idiopathic.
जी।
ये मैं इस बिहाफ पे कह रही हूँ कि ये कह रही हूँ कि सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं।
रिपोर्ट्स आर नॉर्मल। जी
वैसे आई डोंट थिंक अगर रिपोर्ट्स नॉर्मल है तो इतना टाइम लगना चाहिए।
जी।
सबसे पहले फर्टाइल period का ध्यान रखेंगे, जो मैं पहले भी कई बार बता चुकी हूँ।
जी।
Secondly, don't use and don't take this to your mind. अगर आप इस स्ट्रेस को अपने दिमाग पर ले जाएंगे तो no medicine will be able to help you.
जी। जी।
ठीक, ये नष्ट पुष्पांतक रस स्टार्ट कर सकती हैं, but only after consulting a physician, because infertility एक बहुत बड़ी डिजीज है जिसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं।
ji. जी।
सिर्फ मैं इनको डाइट में थोड़ा हेल्प कर देती हूँ, because except the medicine I think diet is also very important part.
जी। Diet is exactly.
She can start with उड़द की दाल एंड जो पेट में दर्द और leukorrhoea की प्रॉब्लम के लिए बता रही हैं, शी कैन स्टार्ट विद प्रदारी रस, प्रदरारी रस, 2 tablets in the morning and 2 tablets in the morning.
जी। जी। ओके। जी। Okay.
इसके साथ तला भुना खाना और ठंडा खाना और खट्टा खाना is a strict no no.
Strictly prohibited.
Yes.
Okay, मतलब diet has to be control, उसका खास ख्याल रखें। वेजाइना में आपके रेडनेस है, स्वेलिंग है, कंटिन्यूसली आपको बर्निंग या इचिंग जैसी सेंसेशंस हो रही हैं, तो you have to go to a doctor. आपको इस चीज़ को बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना चाहिए। हो सकता है ये leukorrhoea के लक्षण हो, इनफैक्ट ये लक्षण leukorrhoea के ही हैं, तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और उसके अकॉर्डिंगली जो भी मेडिसिन है उसको इंप्लीमेंट करना चाहिए, इंक्लूडिंग योर डाइट हैबिट्स। फिलहाल कॉल फॉर केयर में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, तो मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
बदलते लाइफस्टाइल में likoria की प्रॉब्लम कई सारे कारणों से होती हैं। डेफिनेटली अनहाइजीन आपका रहना एक बहुत बड़ा कारण है। और आज के इस टाइम पे जहाँ कॉमन टॉयलेट्स का जो चलन है वो बहुत कॉमन हो गया है, because हम लोग ऑफिस जा रहे हैं, हम लोग किसी के घर जा रहे हैं, तो definitely we are going to use a common toilet. तो उसके लिए सबसे पहले कोशिश करनी चाहिए, definitely if you are going for W C that is western commode, अगर उसके लिए आप जा रहे हैं तो आप अंदर जाने से पहले फ्लश ज़रूर कर लें, उसकी रिम को पेपर नैपकिन से क्लीन ज़रूर कर लें ताकि आपको किसी भी तरह की एलर्जीज ना होने पाए, और उसके बाद आप उस टॉयलेट को यूज़ करें। अपनी तरफ से कई चीज़ों की ध्यान आपको खुद रखने हैं, सावधानियां बरतनी है ताकि ये प्रॉब्लम आपके साथ ना हो पाए। बात करेंगे, पूनम हमारे साथ जुड़ी हैं सोनीपत से। पूनम जी गुड आफ्टरनून, बताएं।
Good afternoon.
जी hello Poonam ji, TV set का वॉल्यूम बिल्कुल बंद करके अपना सवाल करें प्लीज।
Hello hello हेलो.
जी आपको सुन रहे हैं, बताएं।
हाँ मैडम, मैं सोनीपत हरियाणा से पूनम बोल रही हूँ। मुझे अपने बेटे के बारे में पूछना है।
जी जी
मैडम उसकी उम्र तेरह साल है।
जी
उसे दो साल से एलर्जिक ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम रहने लग गई है।
ओके जी
रात को नाक बहुत बंद रहता है, सांस फूलती है और बहुत बलगम और ज़ुकाम भी रहता है।
जी
तो हम लोग बहुत एलोपैथिक treatment करवा चुके हैं।
जी
तो एलोपैथिक डॉक्टर कहते हैं कि इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है। तो मैं Dr.
ओके, तो आप जी
Jyoti से इसका कोई आयुर्वेदिक परमानेंट treatment के बारे में पूछना था।
जी बिल्कुल, Dr. Jyoti आपको आयुर्वेदिक treatment प्रॉपरली बताएंगी क्या है ये treatment इनके बेटे के लिए।
I am I am so happy कि किसी ने ये सवाल उठाया, क्योंकि आजकल के सीज़न में allergic bronchitis is so so common.
जी जी
ये पॉलन्स के पतझड़ का सीज़न है तो सबको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, सबको है ये प्रॉब्लम।
जी
थोड़ा बहुत नज़ला, दिल्ली जैसे शहर में जो लोग रहते हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जो लोग रहते हैं, इतना कंस्ट्रक्शन है, ये सबके साथ है।
जी
तो she should be happy, she is not alone.
ji Okay
Secondly, इनका बच्चा तेरह साल का है, जहाँ तक मुझे लगता है एक तो उसकी डाइट में ठंडा और खट्टा एकदम बंद कर देंगे।
जी
Give him dry fruits, give him nice food, लेकिन उसको ठंडा और खट्टा नहीं देंगे, no ice creams.
जी No ice creams, okay
Secondly, sitopaladi चूर्ण बहुत इजीली अवेलेबल है हर जगह, उसकी one by four teaspoon full every six hours for first one week and then one four teaspoon every thrice in a day for next one week.
जी ji ji okay Fine
शहद में मिलाकर देंगे।
जी जी
इनके लिए अच्छा ये है कि घी का, दूध का थोड़ा परहेज करें। घी का, घी में भी मेरा मतलब मक्खन से है।
ओके जी
She can take, he can take ghee, clarified butter ले सकता है, बट घी नहीं, और दही तो बिल्कुल नहीं।
ji जी डेफिनेटली खट्टी चीज़ों का परहेज करना है।
यस।
जी, इन बातों का ध्यान रखा जाएगा और डेफिनेटली जो प्रॉब्लम आपके बेटे के साथ है वो बहुत हद तक दूर हो जाएगी, इनफैक्ट खत्म हो जाएगी। बात करते हैं, पूजा जी हमारे साथ जुड़ी हैं दिल्ली से। पूजा जी गुड आफ्टरनून, बताएं अपना सवाल।
Hello good afternoon ma'am.
जी
हाँ मैम मेरी बेटी हुई है पाँच महीने की अभी।
जी।
वो सिजेरियन है और मेरा वेट ज़्यादा बढ़ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो मैं क्या करूँ उसके लिए?
जी।
दूसरा मैं फ़ीड उसको करा रही हूँ अभी।
जी, आपकी एज कितनी है?
Twenty seven year.
27 years, okay.
हाँ जी।
Breast feeding करा रही हैं और वेट काफ़ी बढ़ रहा है।
It's a very big myth.
ji.
लोग समझते हैं कि हमारा सिजेरियन हुआ है इसलिए I have right to eat everything और अब मैं एक्सरसाइज नहीं कर सकती क्योंकि मुझको स्टिचेस आया है।
जी।
You can always light exercise, you can always walk. और अब आपको प्लीज़ दो लोगों के लिए नहीं खाना है, अब आपको सिर्फ अपने लिए खाना है।
<laughs> बिल्कुल।
फीडिंग से उतना आपको फ़ायदा नहीं होगा अगर आप डाइट ज़्यादा लेंगी।
जी। जी।
अपनी डाइट में रिस्ट्रिक्शन कीजिए, वॉक कीजिए, and I think it will take seven to eight months for the fat to go away.
okay.
जो आपने इतने टाइम में उसको एक्यूमुलेट किया है, नौ महीने में एक्यूमुलेट किया है, तो नौ महीने में उसको टाइम तो दीजिए कि जाए कम से कम,
बिल्कुल, विदाउट एनी वर्क, एग्जैक्टली। जी, बिल्कुल, यानी कि डाइट को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, एक्सरसाइज को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, उसके बाद ये प्रॉब्लम जो है, ये मिथ जो है वो बिल्कुल टूट जाएगा।
टूट जाएगा।
यहाँ पे नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। गुड आफ्टरनून, बताएं।
हेलो।
जी फरहा बताएं।
हाँ जी मैम, गुड आफ्टरनून।
जी।
एक्चुअली मेरी प्रॉब्लम ये है कि मुझे likoria की काफ़ी प्रॉब्लम है और मेरी
फरहा जी आपकी आवाज़ काफ़ी ब्रेक होके आ रही है, प्लीज़ आप अपना दोबारा से सवाल कर लें।
हाँ, मे, मेरे साथ में likoria की काफ़ी प्रॉब्लम है और मुझे शादी से पहले ही ये प्रॉब्लम थी और शादी को छः साल हो चुके हैं, मेरी चार साल की बेटी भी है और मुझे ये प्रॉब्लम अब दिन पर दिन जैसे बढ़ती ही जा रही है और उसके साथ साथ मेरे, मेरे मुझे ये हो रहा है कि अब जब भी ये प्रॉब्लम होती है तो बिल्कुल period जैसा होता है और।
जी। जी। ओके। जी।
इनका प्रॉब्लम काफ़ी क्रॉनिक है, क्रॉनिक है।
कॉम्प्लिकेटेड है। जी।
I think it's more infectious in nature.
Okay.
She should find, सबसे पहले तो उन्हें पता लगाना चाहिए कि उनको यूरिन में इन्फेक्शन तो नहीं है।
जी।
She should get a urinary test done and an ultrasound done.
Okay.
Only on basis of those reports और नाड़ी देखने के बाद इनका Leukorrhoea का टाइप डिसाइड करने के बाद इनके लिए मेडिकेशन डिसाइड होना चाहिए।
जी। That means पहले test has to be done.
Yes, and she should go to an Ayurvedic physician who will see her नाड़ी, क्योंकि हमारे आयुर्वेद में वात, पित्त और कफ के हिसाब से हम व्यक्ति की प्रकृति के हिसाब से और व्याधि की प्रकृति के हिसाब से treatment डिवाइस करते हैं।
Ji. Ji. Okay. जी। जी। Okay.
Our Ayurveda is very patient friendly and patient specific.
<laughs> Exactly, और पेशेंस के साथ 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 ये बहुत अच्छा सा उपचार भी लोगों को बताता है। यहाँ भी जानना चाहूँगी likoria की प्रॉब्लम को लेके कई सारे मिथ रहते हैं। ड्यूरिंग this time female काफ़ी स्ट्रेस फील करती हैं, they feel themselves very lonely, वो बहुत टेंशन फील करती हैं, किसी भी काम में डेफिनेटली कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगी क्योंकि लगातार उनको वो फीलिंग, एक वेट फीलिंग आ रही होती है। तो what what they can do at that time?
First of all, आप बहुत सिंपली, आप और कुछ नहीं भी करना चाहते तो सिंपल नीम का काढ़ा बनाकर और उससे वॉश कर लीजिए। You don't want to use any antiseptics, you most welcome.
Ji. Ji.
उसी से आधी बार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
Okay.
सबसे बड़ी बात, a stitch in time saves nine.
As soon as you have this problem, आप वेट नहीं कीजिए, I will go to a doctor and do it.
जी।
The idea is आप तभी के तभी काढ़ा बनाइए, वॉश कीजिए, एंड I promise you तीन के बाद चौथे वॉश में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी।
बिल्कुल। Exactly, safety starts from the home first.
Yes.
बिल्कुल। तो बिना किसी टेंशन के, बिना किसी नेगेटिव थॉट के, Positive थॉट रखिए। ये प्रॉब्लम ज़िंदगी में आती रहती है, लेकिन उनका प्रॉपर treatment हो सकता है, ये जानते हुए डॉक्टर से बात करिए, कंसल्ट कीजिए और treatment के लिए आगे बढ़िए। फिलहाल कॉल फॉर केयर में वक्त है एक और छोटे से ब्रेक का, तो मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। कहते हैं एक औरत को कंप्लीट माना जाता है जब वो माँ बनती है, यानी कि जब वो दूसरी ज़िंदगी को जन्म देती है। लेकिन likoria की प्रॉब्लम से अक्सर ऐसा होता है कि महिलाएं इनफर्टिलिटी का शिकार भी होती हैं, उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम खराब हो जाता है और वो माँ देने, अ, माँ, बच्चे को जन्म देने की जो एक, अ, सक्षम होना चाहिए उसमें कहीं ना कहीं उनके प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। ऐसा क्यों होता है इसके बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले बात करेंगे, रीमा जी हमारे साथ जुड़ी हैं दिल्ली से। रीमा जी गुड आफ्टरनून, बताएं।
गुड आफ्टरनून मैम, मुझे likoria से रिलेटेड ये क्वेश्चन करना था कि मेरी भगवान की दया से फैमिली कंप्लीट हो चुकी है।
जी। जी।
मैं थर्टी इयर्स की हूँ और लेकिन मुझे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है।
जी।
मैं थर्मल कॉटराई करा चुकी हूँ। मेरा जब पहली बेबी गर्ल सिक्स ईयर की है वो, उसके बीच मैंने थर्मल कॉटराई कराया था और उसके बाद मेरा बेबी बॉय अभी डेढ़ साल का है।
जी। जी। जी।
मैं नर्सिंग मदर हूँ, मैंने उसे बॉटल फीड नहीं कराया क्योंकि मेरे को जब अपनी बेटी को कराया था तो उसे छः साल के बाद उसने छोड़ी थी। तो मैं इसे अपना ही फीड देती हूँ अभी तक।
ओके।
ये पौने दो साल का है, डेढ़ पौने दो साल का, और ये प्रॉब्लम मुझे बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि आफ्टर इंटरकोर्स मुझे जलन भी होती है और अभी नॉर्मल बहुत ज़्यादा वेट रहता है वजाइना और उसके अलावा बहुत ज़्यादा स्मेल रहती है।
जी। जी। जी।
और मैं gynecologist से जब भी दवाई लेती हूँ तो जब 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 दवाई ले रही होती हूँ तब तब ये प्रॉब्लम मुझे लगता है कि ठीक हो रही है, लेकिन जैसे ही मैं दवाई लेना छोड़ती हूँ वैसे ये प्रॉब्लम दोबारा से स्टार्ट हो जाती है, तो मैंने वो दवाई लेनी भी बंद कर दी है।
जी। ओके, तो she want a treatment from Ayurveda, क्या कर सकती हैं?
देखिए, वो ऑलरेडी थर्मल कॉटराइजेशन करा चुकी है, इसलिए स्मेलिंग तो अब बढ़ेगा।
जी। Okay.
That is one of the side effects of this therapy.
ji.
Secondly, she should investigate, इनके हस्बैंड को भी तो ये प्रॉब्लम नहीं है कि कहीं ऐसा तो नहीं सोर्स ऑफ इन्फेक्शन कहीं और है और ये ट्रीटमेंट्स करा रही हैं।
ओके। जी। ओके।
दोनों पार्टनर्स मेडिकेशन लेकर देखिए, इनको प्रदरारी रस दो टैबलेट सुबह दो टैबलेट शाम, और हाइजीन का स्पेशल ख्याल।
जी। Okay।
Post intercourse also hygiene has to be maintained, that is very important.
ji. जी।
और अपने जो अंडरगारमेंट्स हैं उनको रेगुलरली चेंज कीजिए।
बिल्कुल।
This is not London, वहाँ के माहौल के हिसाब से, वहाँ के टेम्परेचर के हिसाब से लोग नहीं नहाते हैं, लोग सेम अंडरगारमेंट्स यूज़ करते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
यहाँ ऐसा नहीं हो सकता, we are in a temperate environment, तो हमको उनके हिसाब से टैम्पून्स और ये नए नए ये यूज़ करने की बजाय जहाँ तक हो सके नेचुरल फैब्रिक्स और नेचुरल चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी।
जी। डेफिनेटली। जी। बिल्कुल, डेफिनेटली हाइजीन का पूरा ख्याल रखना है, that is very must.
रिप्रोडक्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम क्यों होती है या इनफर्टिलिटी का शिकार महिलाएं इस कारण से क्यों होती हैं?
देखिए, जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, leukorrhea सिर्फ एक symptom है।
ओके।
आप पेशेंट सिर्फ ये बोलता है मुझको वाइट discharge है।
जी।
White discharge is always because of some inherent other problem.
Okay.
उसका मतलब ये अंदर कोई इन्फेक्शन है, अंदर कोई अल्सर है, अंदर कोई फाइब्रॉइड है, अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है।
जी। जी। ओके।
तो इसलिए leukorrhea सिर्फ उसका एक symptom है।
जी।
अगर हमको लग रहा है कि leukorrhoea is not coming under control, we should thoroughly investigate the patient and then decide हमको क्या करना है।
ji. ji. ओके।
अगर ये इन्फेक्शन अंदर अंदर बढ़ता रहेगा, क्योंकि बाहर तो आपको सिर्फ उसका एक वाइट discharge नजर आ रहा है, it can affect your all your reproductive systems as a result, क्योंकि आप ऑलरेडी इन्फेक्टेड हैं, आप कमजोर हैं, तो फिर आप प्रेगनेंसी के भार को कैसे उठाएंगे?
जी। बिल्कुल। कैसे सह पाएंगे? बिल्कुल।
इसलिए नेचर आपको फिर अलाउ ही नहीं करेगी।
जी।
Nature wants us to have healthy children, it wants us to be healthy.
बिल्कुल।
सिर्फ हम हैं जो उसके अगेंस्ट जाकर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं।
जी। बिल्कुल, डेफिनेटली तब कंसीव करने में दिक्कत आएगी ही आएगी।
Yes,
जी, यहाँ पे नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई है। गुड आफ्टरनून, बताएं अपना सवाल। हेलो।
हेलो।
जी निहारिका जी बताएं।
हाँ मैम नमस्कार।
जी नमस्कार, बताएं।
मैडम एक्चुअली मेरा जो मेंसेस है काफ़ी अनरेगुलर है।
जी।
कभी दस दिन में कभी पंद्रह दिन में कभी बीस दिन के अंदर आता है और मुझे काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग होती है दस से आठ से दस दिन तक।
जी।
और काफ़ी काफ़ी मतलब पीसेज ज़्यादा आते हैं।
ओके।
मैंने काफ़ी टेस्ट कराए उसमें नॉर्मल बताते हैं।
जी।
और मुझे समझ में नहीं आ रहा मुझे काफ़ी मना एनीमिक होती जा रही हूँ दिनों दिन।
जी। एनेमिक होती जा रही हैं दिन पे दिन।
I I really don't know इन्होंने कौन से टेस्ट कराए हैं, but I think she should thoroughly investigate herself.
ji. जी।
अगर 10 दिन में आ रहा है और 10 दिन के लिए आ रहा है and she passing clots also, तो there has to be some problem जहां से वो क्लॉट्स पास हो रही हैं।
जी। जी।
You can't just keep producing clots and pass them on, and it can't be hormonal in its own origin.
definitely. जी।
या तो हार्मोन्स के डिस्टर्बेंस की वजह से क्लॉट्स फॉर्म हो रही है, या क्लॉट्स की वजह से हार्मोनल डिस्टर्बेंस हो रही है।
तो that means first she need is to get investigated properly.
Proper investigations done. अपना हार्मोनल प्रोफाइल भी कराइए, अपना अल्ट्रासाउंड भी कराइए, अगर जरूरत पड़े तो पीस की जांच भी कराइए।
जी। जी।
That is very very important.
बिल्कुल, that is very important, वो सबसे ज़रूरी हो जाता है यहाँ पे। बहुत अच्छी तरह से आपने इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लोगों को दी। Thank you so much for being on the show. Thank you.
It was a pleasure.
Thank.